कार्यक्रमों के वावजूत भी इस समारों का उद्घाटन करने की सम्मतिदी हैं हम आपके अभारी हैं। आज इस अनुस्ठान में मेधालयो आसम के माने में राज्येपाल, स्रीबनवारेलाल, पुरोईजी भी पुसित होकर हमें उस्साहित कर रहे हैं। हमारा भारत वर्स हजारों साल के प्रणाध हैंता से के फलस्तरूप जरवादी सब्धता के देश बन चुका था, लेकिन ये देश है नीती, धर्म, मिकता का देश है। हमारे नस नस में ब्यास वशिष्ट वालमी की सूक शमीक शंकराचा जैसे रिशी मुनियों का खून प्रवाहित हो रहा है। भारत स्वास्वा संक महान पतिश्ठाता आचाजव स्वामी प्रणवाणजी महराज ने जोने सिर्फ 20 साली की उम्र में ही अपने कठोर तपस्या, वाईडाग्यसाधन, सुनेंत जिवंचार्जा और कठोर ब्रह्मचार्जपालन, देशप्रेम की ज्वलेंत बिग्रह बन सिर्फ 20 साली कुमर में सिद्धी लाग किये थे और उनके सिमुक से गूंजूटी महाजागरन यह जुग है, महाजागरन, महामिलन, महासमन्वे का त्याग, संजम, सत्त और ब्रह्मचा जही धर्म है, उनके पवित्र चहित्र से आकरशित होकर, हजारो जुवक तता समाद से भी उनसे जुड़े, 1917 साल में उन्होंने देश को स्वाधीन बनाने के लिए बंगाल के इन जुवकों को लेकर बिपलवी अंदोलन्ट में कूद पड़े, और उन्हें इस सिलसले में दो बार जेल भ भाधवर्स में हमारा धर्म, शिक्षा, सहिस्क्रीती सब डूब के चुकी थी, कूशास का तथा भेलवाव से चिन्न भिन भाधवर्स टुकड़ा टुकड़ा हो चुका था, इस हिंदु समाज के इस महामिलन के दोर में बाद कर, आचार्यों स्वामी प्रणवावन जी ने एक बलिष्ठ हिंदु समाज के लिए हमोई जोडना चाहा हूँ, हिंदु धर्म के जितने महजब हैं, उनको जोडना चाहा, नकी तोरना, स्वामी जी एक नई प्रेणा के स्त्रोत थे, देश के निर्मान के लिए, देश के जुवकों को इमानदा और चैत्रवान बनाने मे वो सत्संग सततो प्रेत नसील है, हमारे पुधान मंत्री जी जिनोंने स्वच्छ भारत अभिजान में हम सब भारतों को उस्साहित किया है, संग भारत से असंग भी मानसिक, वाचिक और कार्मिक सर्बस्तर पर स्वच्छ भारत बनाने में सततो प्रेत नसील है, हमारे भीतर सच्ची भावनाओं का उद्रेक हो हम सच्च और इमानदार नावगरिक बने भर्दवर्श को महान बनाए जय भरत माता की जय मेगाले और असम के राजपाल स्रिमान बनवारिलाल जी पुरोहीत भारत सेवासनम संग के महा सचीव स्रिमत स्वामी विश्वातमा नंजी महाराज सहायक सचीव स्रिमत स्वामी अमरिशानन जी महाराज रामक्रिष्टन मीशन स्रिलों के सजीव स्रीमत स्वामी अच्चुतेश्वरानंजी महराच मेगालय इंडस्ट्रियल डेवलोप्मेंट कॉर्परेशन के चैर्मेन स्री ए एल हैक जी भारत सिवासरम संग के सभी सम्मानित सदस्य देवियो और सज्जनो दिल्ली और सिलोंग के बीच लगभग दो हजार किलोमेटर की दूरी है लेकिन तक्निक ने इस दूरी को मिटा दिया है पिछले बर्स मई के महने में ही मैं सिलोंग आया था आज जब वीडियो कांफरंस के माध्यम से आप सभी से बात करने का आउसर मिला है आपके आशिरवात पाने का आउसर मिला है तो अनेक वीट स्मृतियां ताजा होना बहुत स्वाभाविक है गुजरात में मुझे भारत सिवासम संग के अद्रक्ष स्वर्गिय स्वामी अक्षानन जी महराज के साथ बहुत नीकट वास्षव का आउसर मिला काम करने का मोका मिला था मंच पर उपस्तित स्वामी अम्रिशानन जी उनके सभी बाल काले थे तब से जानता हूँ कई वर्षव तक उनके एक मित्र भाव से उनके साथ काम करता रहा स्वामी गणेशानन जी कई वर्ष होगे मिलना नहीं हुआ है लेकिन उनको भी भली भाती मेरा उनके साथ भी बड़ा निकर संपर रहा आचारिय स्विमत स्वामी प्रणवाननजी महराज जिन्होंने भारत सेवा समकी स्थापना की इश्वर्स सेवा यात्रा के सोवर्स पूरे हो रहे हैं सेवा और स्रम को भारत के निर्माण के लिए साथ साथ लेकर चलने वाले संग के सभी सदस्यों को मेरी तरब से बहुत बहुत सुबकामना हैं किसी भी संस्ता के लिए यह बहुती गवरों का विशय है कि उसकी सेवा का विस्तार सो वर्स पूरे कर रहा हो और विशेशकर उत्तर पुर्व के राज्यों में भारत सेवा स्रम संग ने जन कल्यान कारी कार्य बहुत ही प्रसंसनिय रहे हैं बाड हो या सुखा या फिर भूकम भारत सेवा स्रम संग के सदस्यों पूरी तनमेता से सेवा भाव से पीडितों को राहत पहुचाते नजर आते हैं संकट के समय जब इनसान को मदद की सबसे ज़्यादा आवश्यक्ता होती है तो स्वामी प्रणमान अंजी के सिश्य सब कुछ भूल करके सिर्फ और सिर्फ मानव सेवा में जुड़ जाते हैं पीडित मनुश्य की सेवा तो हमारे सास्त्रों में तिर्फातन के रूप में मानी जाती है कहा गया है एकतह क्रतवह सर्वे सहस्त्र वर्दक्षणा अन्यतो रोग भीतानाम प्रानिनाम प्रानरक्षणाम यानि एक और वीधी पुर्वक सब को अच्छी दक्षणा दे करके किया गया यग्य कर्म और दूसरी तरफ दुखी और रोग से पिडित मनुश्य की सेवा करना यह दोनों कर्म उतने ही पुन्यप्रद है यानि यग्य करना और दुख्यारों की सेवा करना दोनों की पुवित्रता एक बराबर है यह हमारे सास्त्रों ने हमें सिखाया है साथिवा स्वामी प्रणवान अंजी ने अपने आध्यात्मिक यात्रा के चरम पर पहुंचने के पर भी और यह कहा था यह समय महा मिलन महा जागरन महा मुक्ती और महा समान न्यायका है आज जो हम सोशिल जस्तिस की बात कर रहे है स्वामी प्रणवान अंजी ने उस समय अपने कारकाल में सोशिल जस्तिस के लिए आवाज उठाई थी इसी के बाद उन्होंने भारत सेवा स्रम संगे की नीव रखी थी 1917 में स्थापना के बाद जिस सेवा भाव के साथ इस संस्ता ने काम शुरू किया था और उसे बडोदा के उस समय के महराजा सायजी राव गायकवार भी बहुती प्रभावित हुए थे महराजा सायजी राव गायकवार स्वयम जिस अथक परिश्थन से लोगों के उत्थान के लिए कारे करते थे वो जग जाहिद है लोग कल्यान के कारियों की चलती फिरती संस्ता की तरव हो थे इसलिए स्रीमत स्वामी प्रणान जी के देशवर में बेजे सेवा दुतों को उन्होंने जमिनी स्टर पर कारे करते देखा तो महराजा उनकी प्रसंसा की ये बिना नहीं रह सके थे जनसंग के संस्तापक हम सब के प्रेणा पुरुस सद्धे डॉक्टर शामा प्रसाइज मुखर जी तो स्वामी प्रणान जी को अपने गुरु की तरह मानते थे डॉक्टर मुखर जी के विचारों में स्वामी प्रणान जी के विचारों की जलग भी हम देख सकते हैं अपने शिश्यों को अध्यात्म और सेवा से जोड़ा वो अतुल्निय है जब 1923 में बंगाल में सूखा पड़ा और तब तो भारत सेवा समसंग की उमर सिरफ 6 साल थी जब 1946 में नौय खली में दंगे हुए जब 1950 में जलपाई गुड़ी में बहुत बाड़ा आई जब 1956 में कच्च के अंदर अंजार में पहला भूकम पाया था जब 1977 में आंदर प्रदेश में भीशन चक्रबात आया था जब 1980 में बोपाल में गेस त्रास्दी हुई तो भारत सेवा समसंग के लोगों ने पीडितों के बीच रहकर उनकी सेवा वो आज भी लोग याद करते हैं हमें ध्यान रखना होगा कि ये वो समय था जब देश में डिजांस्टर मेनेजमेंट को ले करके नहीं इतनी एजेंसिया बनी थी नहीं इतनी चर्चा थी नहीं इतना कोई एवेर्नेस था संकट आता तो तो वही स्थानिय लोग अपनी बुद्धी शक्ति के अनुसार कुछ ने कुछ अपना काम कर लेते थे प्राकृतिक आपदा हो या इनसान के आपसी संगर से पैदा हुए संकट हर मुश्किल घड़ी में भारत सेवास्रम संग ने उससे निपटने में महत्पपून निभूमी का निभाई मुझे लगता है कि आप लोग जहां बैठे हैं वहां बिजली चली गई लगता है लेकिन मुझे तो देख पा रहे हो ना आप लोग मेरी बात परित की सुनाई दे रही है चलिए मुझे आपकी आवाद तो सुनाई दी बीते कुछ वर्सों की बात करें तो जब 2001 में गुजरात में भूकम पाया 2004 में सुनामी आई 2013 में उतराखन में तरास दी आई 2015 में तमिलनाण में भाड़ाई आप कोई भी ऐसी दुरगटना देख लीजिए बारत सेवासरम संग की तरफ से जो भी उनकी शक्ति है भक्ती पुर्वक्त सेवा करने में वो कभी पीछे नहीं रहे भायों और बहनों स्वामी प्रणवान जी कहा करते थे बिना आदर्ष के जीवन मृत्व के सवान है अपने जीवन में उच्च आदर्ष थापित करके ही कोई भी व्यक्ति मानवता की सच्ची सेवा कर सकता है भारत सेवासम संग के सभी सदशों ने उनकी इन बातों को अपने जीवन में उता रहा है आज स्वामी प्रणवान जी जहां भी कही होंगे मानवता के लिए आपके प्रयासों को देखकर बहुत ही प्रसंद होते होंगे देशी नहीं विदेश में भी प्राकृतिक आप्दा आने पर भी भारत सेवासम के सदश्य लोगों को राहत देने के लिए पहुँच जाते हैं इसके लिए आप सभी का जितना अभिन्दन किया जाए उतना कम है हमारे सास्त्रों में भी कहा गया है आत्मा अर्थम जिवलोके अस्मिन कोन जीवती मानत है परम परोपकार अर्थम यो जीवती सह जीवती यानि समसार में अपने लिए कौन मनुष्य नहीं जीता है परंतु जिसका जीवन परोपकार के लिए है उसका ही जीवन सच्चे अर्थमें जीवन है इसलिए परोपकार के अनेक प्रयासों से शुशोभीत भारत सेवा समसंग सो वर्ष पुरे होने पर अनेक अनेक बधाई के पात रहें साथियों बीते कुछ दशकों में देश में एक मिथक बनाया गया कि अध्यात्म और सेवा के रास्ते अलग-अलग है कुछ लोगों द्वारा ये बताने की कोशिश की गई कि जो अध्यात्म की रहा पर है वो सेवा के रास्ते से अलग है आपने इस मुथक को ना सिर्फ गलत साबित कह दया लेकिन अध्यात्म और भारत के मुल्यों पराधरित सेवा को एक साथ आगे बढ़ाया आज देश भर में भारत सेवा स्रम संकी सौ से ज़्यादा साखाएं और पांस सो से ज़्यादा इकाईया स्वास्त सेवा शिक्षा के ख्षेत्र में नवजवानों को ट्रेनिंग देने के कारे में जुटी हुई हैं और बहुत बड़ी सेवा कर रही है भारत सेवा समसंग ने साधना और समाज सेवा के सयुक्त उपकरम के तौर पर लोग सेवा का एक मोडल विख्षित किया है दुनिया के कई देशों में ये मोडल सफलता पुर्वक चल भी रहा है सयुक्त राष्ट तक ने भारत सेवा संसंग के कल्यान कारी कारियों की प्रसंसा की है सामी प्रणवान जी महराच पिछली सताब्दी में देश की अध्याद्मिक चेतना की रक्षा करने वाले उसे स्वतंतरता अंदोलन से जोडने वाले कुझे एक महान अवतारों मैंसे एक थे स्वामी बीबे कानन जी महर्ची एर्विन ऐसे अंगिरत उनी लोगों की तरह प्रणवारंजी महराज का नाम भी पिछली सताब्दी के उन महान संतों में लिया जाता है और स्वामी जी कहां करते थे मनुष्य को अपने एक हाथ में भक्ती और एक हाथ में शक्ती रखनी चाहिए उनका मानना था कि बिना शक्ती के कोई मनुष्य अपनी रक्षान नहीं कर सकता और बिना भक्ती है उसे खुद की ही बक्षक बन जाने का खत्रा होता है समाज के विकास के लिए शक्ती और भक्ती को साथ लेकर जन शक्ती को एकजुट करने का काम जन चेतना को जागुरुत करने का काम उन्होंने अपनी बाल अवस्था से ही शुरू कर दिया था निर्वान के अवस्था से बहुत पहले जब वो स्वामी प्रणवानन नहीं हुए थे सिर्फ बिनोत के नाम से जाने जाते थे अपने गाउं के घर घर जाकर चावल और सबजियां जमा करते थे और फिर उन्हें गरीबों में बाढ़ देते थे जम उन्होंने देखा कि गाउं तक पहुँचने के लिए सड़क नहीं है तो सभी को प्रेडित करके जन सक्ति को जागा करके उन्होंने गाउं तक पहुँचने के सड़क निर्मान का भी काम करवाया था जात पांत छुबा छुट के जहर ने कैसे समाज को विवक्त करके रखा है इसका ऐसास उन्हें बहुत पहले ही हो गया था इसने सभी को बराबरी का मंत्र सिखाते हैं वो गाओं के हर व्यक्ति के साथ बिठाकर इश्वर की पूजा किया करते थे 19-वी सदी के आखिरी में और 20-वी सदी के प्रारम में बंगाल जीस तरह की राजनितिक गतीविधियों का केंद बना हुआ था उस दोरान राष्ट्रिय चेतना जगाने के स्वामी प्रणवान जी के प्रयास और ज़्यादा बढ़ गए थे बंगाल में ही स्थापित अनुसिलन समीति के रकांती कारियों को वो खुला समर्थन देते से अंग्रेजों के खिलाब लड़ते हुए वो एक बार जेल भी गए अपने कारियों से उन्होंने साबित किया कि साधना के लिए सिर्फ गुफाओं में रहना आवशक नहीं बल्कि जन जागरान और जन चेतना जागरूत करके भी साधना की जा सकती है इश्वर को प्राक्त किया जा सकता है भाई और बेहनों आज से सो वर्ष पहले देश जिस मरस्तिती से गुजर रहा था गुलामी की बेडियों से अपनी कमजोरियों से मुक्ति पाना चाहता था उसमें देश अलग-अलग भूभागों पर जन शक्ति को संगधित करने के प्रयास अनवरत चल रहे थे 1917 का ही वो वर्ष था जब मात्मा गांदी ने चंपारण में सत्यागरा अंदोलन का बिजारोपन किया हम सभी के लिए सुगत संयोग है इस वर्ष देश चंपारण सत्यागरा के सो वर्ष का भी उत्सव मना रहा है सत्यागरा अंदोलन के साथ साथ ही मात्मा गांदी ने लोगों को स्वच्छता के प्रती जागरुप भी किया था आपकी जानकारी में होगा कि पिछले महिने चंपारण सत्यागरा की तरही देश में स्वच्छागरा का भियान की शुरुवात की गई है आजाती के लिए सत्यागरा तो भारत के उजवल भविश के लिए स्वच्छागरा यानि स्वच्छता के प्रती आगरा आज इस हवसर पर मैं स्वच्छा ग्रह को भी आपकी साधना का सेवा का अभिन अंग बनाने का आग्रह करना चाहता हूँ इसकी एक बज़े भी है आपने देखा होगा कभी तिन चार दिन पहले ही इस साल के स्वच्छ सर्वेक्षन में शहरों की रैंकिंग गोशित की गई है उत्तर पुर्वी राज्यों के बारा शहरों का भी सर्वे किया गया था लेकिन स्थिती बहुत अच्छी नहीं है सिर्फ गंगटोक एशा सहर है जो पचासवे नंबर पर आया है चार सहरों की रैकिंग सौसे दोसों के बीच है और बाकी साथ सहर दोसों और तीन सों के दायरे में आगए है सिलोंग जहां आप बैटे विये हैं वो भी 276 नंबर पर है ये स्थिती हमारे लिए राज्य सरकारों के लिए बारत सेवा स्रम संगे जैसी संस्ताओं के लिए मैं समझता हूँ कि हम सब के लिए एक बहुत बड़ी चुनावती है स्थानिय एजन्सियां अपना काम कर रही है लेकिन इनके साथ साथ प्रक्तेक व्यक्ति को ये एहसांस कराये जाना बहुत आवश्यक है कि वो अपने आप में स्वच्छता मिशन का एक सिपाई है हर व्यक्ति ने अपने प्रयाँ से ही स्वच्छ भारत स्वच्छ उत्तरपुर्व के लिए उस लक्ष को हम हासिल कर सकते हैं भाईयों और भेनों स्वामी प्रणवानजी महाराज कहते थे देश के हालात को बदलने के लिए लाखों निश्वार्त कर्मयोग्यों की आवशक्ता है यही निश्वार्त कर्मयोगी देश के प्रतेक नागरी का मनोभाव बढलेंगे और उस बदले हुए मनोभाव में एक नए राष्ट का निर्मान होके रहेगा स्वामी प्रणवानजी ऐसी महान आत्माओं की प्रेणा से देश में आप जैसे करोडव निश्वार्त कर्मयोगी है बस हम सभी मिल करके अपनी उर्जा स्वच्छा ग्रह के इस अंदोलन को सफल बनाने में लगा देनी है मुझे बताया गया है कि कि जब स्वच्छ भारत अभ्यान शुरू हुआ था तब आप लोगों ने उत्तर पुर्व के पांच रेल्वे स्टेशनों का चेहन किया था कि उन स्टेशनों में सफाई की जिम्मेदारी उठाएंगे वहां हर पकवाड़े स्वच्छता का अभ्यान चलाया अब आपके प्रयासों को और ज़्यादा बढ़ाए जाने की ज़रूत है मोदी जी हमें काम बता रहा है मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप लोग करते है और बताने का मन भी तो उन्हीं को होता है जो करने की आदत रखता है तो मुझे भी मोह हो जाता है कि मैं भी आपको कुछ कह दू इस वर्च जब आप सभी अपनी संस्ता के घड़न के सौवर्स बना रहे हैं तो इस महत्वपुन वर्ष को क्या पूरी तरह स्वच्चता पर केंदित कर सकते हैं क्या आपकी संस्ता जीन इलाकों में काम कर रही हैं वहाँ पर परियावरन की रक्षा के लिए पूरे इलाके को प्लास्टिक फ्री बनाने के लिए और स्वच्चता के ऐसे और कामों को भी कर सकती है क्या क्या जल सवरक्षन और जल प्रबंधन के फायदों के लिए लोगों को जागरूप कर सकती है क्या कि आपने लक्षों को संस्था के कुछ कारियों को आप वर्स 2022 2022 उसके साथ जोड़ सकते हैं क्या, 2022 भारत अपनी स्वतनत्रता के 75 वर्स में प्रविश कर रहा है, इस पर अभी पांच वर्स का समय है, और इस समय का उप्योग कर हर व्यक्ति, हर संस्था को अपने आसपास व्याप्त बुराईयों को खत्म करके, पीछे छोड़ कर आगे बढ़ने का प्रहास करना चाहिए, संकल पर लेना चाहिए, चल पढ़ना चाहिए, साथ क्यों आपको ग्याद होगा, कि 1924 में स्वामी प्रणवान अंजी ने देश भर में स्थीत, अनेक तिर्थ स्थलों का पुनरुधार करवाया था, तिर्थ संकर नाम से आपने कारकम शुरू करके, उस समय हमारे तिर्थ स्थलों से जुड़ी जो कमजोरियां थी, उसको दूर करने का उन्होंने भर्षक प्यास किया था, आज हमारे तिर्थ स्थलों की एक बड़ी कमजोरी अस्वच्चता है, क्या भारत सेवास्रम संग प्रणवान अंजी ने जिस काम को शुरु किया था, वो तिर्थ शंकर कारकम को पुन्ह एक बार शुरू करके स्वच्छता से जोडते हुए नए सिरे से उसको और अधिक प्राणवान बना करके आगे बढ़ा सकता है क्या आपदा प्रबंधन के अपने अनुभवों को भारत सिवा समसंग कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकता है उस बारे में भी सोचा जाना चाहिए हर वर्ष देश में हजारों जिन्दिगियां प्राकुर्दिक आपदा की विज़े से संकट में आती है पिछले वर्ष देश में पहली बार नेशनल डिजास्टर मेनेजमेंट प्लान बनाया गया है सरकार बड़े पहमाने पर लोगों को जांगरूप कर रही हैं लोगों को मौक एक्सरसाइज के जरिये भी डिजास्टर मेनेजमेंट के तरीकों के बारे में ट्रेंड कर रही है साथ हो आपकी उत्तरपूर्व के राज्यों में सक्रियता और संगठन सक्दी का डिजास्टर मैनेजमेंट में भहुत उप्योग हो सकता है आपकी संस्ता आपता के बाद और आपता से पहले दोनों इस स्थित्यों से निपटने के लिए लोगों को तयार कर सकती है इसी तरह जैसे स्वामी प्रणवान जी देश भर में प्रवचन दल भेज करके अध्यात्म और सेवा का संदेश देश विदेश तक पहुँचाया वैसे ही आपकी संस्ता उत्तरपरवक के कौने-कौने में जाकर के आधिवासी इलाकों में जाकर खेल से जुड़ी प्रतिभाव की तलास में प्रभावी भूमी का निभा सकती है इन अलाकों में पहले से आपके दर्जनों स्कूल चल रहे हैं आपके बनाए होस्टेल में सेंकडो आदिवासी बच्चे पढ़ रहे हैं इसलिए एक काम आपके लिए मुश्किल नहीं है आप जमीन पर काम करने वाले लोग है लोगों के बीच में काम करने वाले लोग है आपकी पार्खी द्रश्टी खेल प्रतिभाओं को सामने लाने में मदद कर सकती है स्वामी प्रणवानजी कहते थे कि देश की युवाशक्ती जागरूत नहीं हुई तो सारे प्रयास विफल हो जाएंगे अब एक बार फिर अवसर आया है सुदूर उत्तर पुर्व में छिपी इस युवाशक्ती को खेल की प्रतिभाओं को मुख्य धारा में लाने का इसमें आपकी संस्था की बड़ी भूमिका हो सकती है बस मेरा अगरह है कि आप अपनी सेबा साधना के लिए जो भी लक्षताय करें वो मिजरेबल हो यानि जिसे आंकडों में तई किया जा सकते हैं ना पा जा सके हैं सच्चता के लिए आप उत्तर पुर्व के दस शहरों तक पहुँचें या ग्यारा एक हजार से गावों तक पहुँचें ये निर्णे आप करें डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए सो केम्प लगाएं या हजार केम्प लगाएं इसका अंदिर्णे आप करें लेकिन मेरा फिर आगर है जो भी तय करें उसको ना पा जा सकना चाहिए हिसाब किताब निकलना चाहिए मेजरेबल होना चाहिए 2022 तक बारत सेवा समसंग ये कहने की स्थिति में हो कि हमने सिर्फ अभियान ही नहीं बल्कि पचास हजार या एक लाख लोगों को इससे जोड़ा है जैसे स्वामी प्रणवान ची कहां करते थे हमेशा एक डायरी मेंटेन करनी चाहिए वैसे ही आप भी संस्था की एक डायरी बना सकते हैं जिन में लक्ष भी लिखा जाएं और तय अंत्रावे पर ये भी लिखा जाएं कि उस लक्ष को कितना प्राप्त किया आपका ये प्रयास आपका ये स्रम देश के निर्मान के लिए निउ इंडिया इस सपने को पुरा करने के लिए बहुत ही महत्वपूर है स्रम को तो हमारे हाँ सबसे बड़ा दान माना गया है और हमारे हाँ हर स्तिती में दान देने की प्रेड़ा दी जाती है स्रद्धयादेयम अस्रद्धयादेयम स्रियादेयम हर्यादेयम भियादेयम संबिदादेयम हमारे आथो कहते हैं व्यक्ति को चाहिए कि वो स्रद्धा से दान दे और यदि स्रद्धा न हो तो भी बिना स्रद्धा को दान देना चाहिए दन में वृत्ति हो तो दान देना चाहिए और यदि धन न बढ़ रहा हो तो फिर लोग लाच से दान देना चाहिए भय से देना चाहिए अत्वा प्रेम से देना चाहिए कहने का ताथ पर ये ये हैं कि हर परिस्थिती में मनुश्य को दान देना चाहिए छाथियों उत्तर पुर्व को लेकर मेरा जोड इसलिए है क्योंकि स्वतंतरता के बात इतने वर्षों में देश के इस खेत्र को संतुलित विकास नहीं हुआ है अब केंद्र सरकार पिछले तीन वर्सों से अपने संपूर्ण संसाधनों से उत्तर पुर्व के संतुलित विकास का प्रयास कर रही है पूरे इलाके में कनेक्टिविटी बनाने पर भी जोर दिया जा रहा है चालीस हजार करोड के निवे से उत्तर पुर्व में रोड इन्फास्रक्चर तैयार किया जा रहा है रेलिवे से जुड़े उननीस बड़े प्रोजेक्ट शुरू किये गए हैं बिजनी की वबस्ता सुधारी जा रही है पूरे इलाके को परियटन के लिहाद से टूरिजम के दुरूस्टी से मजबूत किया जा रहा है उत्तर पुर्व के छोटे हवा यड़ों का भी आधुनी करण किया जा रहा है आपके इस शिलोंग एरपोर्ट में भी रनवे की लंबाई बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई है बहुत जल्द ही उत्तर पुर्व को उड़ान योजना से भी जोड़ा जाएगा ये सारे प्रयास नौर्थ इसको साउथ इस एश्या का गेटवे बनाने में मदद करने वाले हैं साउथ इस्ट एश्या का ये खुबसूरत गेटवे अगर अस्वच्च होगा अस्वस्थ होगा असिक्षित होगा असंतुलित होगा तो देश विकास के गेटवे को पार करने में पिछड़ जाएगा साधनों और संसाधनों से भरपूर हमारे देश में कोई ऐसी वज़ा नहीं जो हम पिछड़े रहें गरीब रहें सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ हमें सभी को ससक्त करते हुए आगे बढ़ना है हमारा समाच समनवय सयोग और सवहार से ससक्त होगा हमारा युवा चरित्र चिंतन और चेतना से ससक्त होगा हमारा देश जन शक्ती जन समर्थन और जन भावना से ससक्त होगा इस परिवर्तन के लिए हालात बदलने के लिए न्यू इंडिया बनाने के लिए हम सभी को करोडो करोड निश्वार्त कर्मियोग्यों को भारत सेवासरम संग जैसी अनेक अनेक समस्ताओं को मिल करके काम करना होगा इसी अहवान के साथ मैं अपनी बार समाप्त करता हूँ और एक बार फिर भारत सेवासरम संग के सभी सदशों को बहुत-बहुत सुपकामराई देता हूँ देवस्त विराजबान प्रणवानंजी महराज के चन्नों में भी बंदन करता हूँ और आप सभी को अनेक-अनेक शुपकामनाओं के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ आपको वीडियो कंफारेंस के मध्यम से देखकर और आपने मुख से मेरा नाम भी आपने किया अनन्द हुआ नरेंद्र भाई मैं आपका हारदिक संग के और से मैं आपका हारदिक हारदिक धन्यवाद करता हूँ आपने हमारे आमंत्राण को शिकार करके स्वामी प्रणवानंद जी महराज ने सौ पहले जो भारत स्याश्रम संग की स्थापना की थी आज सौ बरसों के यह समुस्ता इतनी फूले फुले है और समाज के दरेक शेत्र में सेवा कर रहा है यह आपके देन में आया बहुत खुशी की बाद है मैं आपका तह दिल से शुक्रिया अदा करता हूं धन्यवाद धन्यवाद जैन्य नमस्कार Thank You Shyamiji Thank You Honorable Prime Minister of India for his kind and inspiring words May I now welcome Srimad Swami Achyuteshan